तो नमस्कार, मैं कृष्ण कुमार शर्मा अपने YouTube channel ABHINAV CHEMISTRY POINT में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसे कि छः विषय के व्याख्याता भर्ती परीक्षा परिणाम की काउंसलिंग को लेकर बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं। मुझे कमेंट्स आ रहे हैं बार बार में कि सर काउंसलिंग कब होगी, क्या होगी। तो बच्चों की परेशानियों को देखते हुए, कैंडिडेट की परेशानियों को देखते हुए मैंने ये वीडियो अभी जारी करने का निर्णय लिया कि इस वीडियो से जब आप देखोगे तो काफ़ी तसल्ली मिलेगी, आपको आराम मिलेगा और रात को आप अच्छे से सो पाओगे। दोस्तों, मेरा ये अनुमान है, इसको आप सच ना माने कि आरपीएससी जो है चौदह तारीख को, मतलब फोर्टीन सितंबर को जो है शेड्यूल जारी कर देगी और एक दो दिन में अब आप लोगों के काउंसलिंग लेटर भी डाल देगी। उसके बाद में 14 और 15 सितंबर को जो है ग्रुप सी के और कुछ एक सब्जेक्ट ग्रुप B का मतलब फिजिक्स का काउंसलिंग कंप्लीट होने के बाद में 16, 17 और 18 को हिंदी के जो कैंडिडेट है जिनकी काउंसलिंग सेकंड ग्रेड में में और अटक रही थी, उन सेकंड ग्रेड के हिंदी के कैंडिडेट, कुछ अपात्र कैंडिडेट और कुछ जो एबसेंट रहे उन कैंडिडेट को 16, 17 और 18 का समय देगी। और 16, 17, 18 के बाद में आप देखोगे कि सोमवार मंगलवार को तो सी निपटेगा, बुधवार बृहस्पतिवार शुक्रवार हो जाएगा, शनिवार मतलब 19 और 20 का जो है शनिवार और रविवार पड़ेगा और 21 से आप लोगों की काउंसलिंग चालू हो जाएगी। 21 तारीख से जो बचे हुए छः सब्जेक्ट हैं उनकी काउंसलिंग शुरू हो जाएगी, ऐसा मेरा अनुमान है दोस्तों। और ये सिर्फ एक अनुमान है, हो सकता है ये सही भी हो जाए, हो सकता है ये गलत भी हो जाए, लेकिन ये आपको थोड़ी सी राहत देगा, आपको रात को नींद देगा, सो आपको ये नींद लेने में आवश्यक रहेगा कि ये कारण रहा है तभी आरपीएससी ने जो है अपना शेड्यूल जारी नहीं किया है। तो दोस्तों, यदि आपको मेरा अनुमान सही लगा हो तो इसको चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को क्लिक करें। ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब करके आ, मेरे यूट्यूब चैनल को आगे प्रमोट करने में मेरी सहायता करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद और जय भारत।